अगर आपका संबंध विहार से है तो आपको अब अक्सर इस बात की जनकारी की जरूरत भसूस हो रही होगी कि बिहार में जो सरकार का गठन हुआ है वो सरकार किस स्थिती में चल रही है क्या हो रहा है और सरकार की स्थिती क्या है, सरकार क्या कुछ करने जा रही है और विपक्ष किस तरह से सरकार को मजबूर कर रहा है, इन सब बातों को ले करके आपके जहर में बहुत सारे सवाल होंगे, उन सवालों का जबाब तरासने का प्रयास हमला अतार कर रहे हैं, बिहार के राजनियत जितनी तपिस नहीं रहेगी उससे जादा ठंड के मौसम में उमस बढ़ा देगा चुनाओं के बाद कर रहने थी और ऐसा लगतार जो बाते सामने आ रही है उनको देख करके आपको अंदाजा लग रहा होगा कि किस तरह से बिहार की राजनी सरकार बनने के बाद भी कम नहीं ही हुई है आपको अक्सर देखने को मिला होगा कि जब चुना हो जाते हैं परिनाम आ जाते हैं सरकार का गठन हो जाता है तो बहुत सारी चीजे सांथ हो जाती है चर्चाओं का बजार गर्म हो जो रहता है वह अचानक से ठंडा हो जाता है और लोगों का ध्यान अब हो जा सब सब बातों से ज्याइदा इस बात की हो रहे हैं कि कोन कहां रहे गा कॉन पलट कि λέगी सरकार कीसे चलेगी सरकार से ज्यादा चिंताय और लोगों हो गई है इन ब chilly विग्णते शमी करणों के बीच जो बाते चर्चा में आ रही के साथ समिक्षा बैठक कर रहे हैं समिक्षा बैठक सभी ने किया है लेकिन अचानक से कुछ परिवर्तन जो हुए हैं उसकी खबरें ज्यादा चिंदित कर रही हैं दोनों ही खेमे को दोनों खेमे का मतलब आप समझ रहे हैं इसे खेमे कई हैं बिहार में लेकिन मुख्य रू वोट का परतिसर्थ भी देखा जा तो बहुत ही माइनर अंतर पढ़ रहा है बारत चौदा हजार वोटों के अंतर से सरकार बनी और विगड़ी यही सब बाते हुई है और इन सब बातों को ले करके अब नए समीकरन की तरफ बिहार की राजनीत डेगा डेगी रखना सुरू क पर चुके इसके पीछे बहुत सारे कारण है नितिश कुमार जी कम सीटों के बावजूद क्या आपको लगता है कि अब बैठने वाले हैं बिल्कुल नहीं बैठने वाले हैं नितिश कुमार जी हमेशा सक्ति संचे की बात करते रहे हैं और नितिश कुमार जी के राजनीत क उन्होंने छोड़ा भी है आरजेगी के चुनाव से पहले आपने देखा कि कितने सदस्यों ने जद्यू का दामन थामा हाँ हाला कि उसमें से बहुत सारे लोगों को सफलता भी विली कि असफल भी रहे हैं ये प्रयोग पूरी तरह से सफल नहीं हो पाया इस प्रयोग के सफल मारी हुई है और इसके पीछे खारण था उनका पुराने मित्र जो आपने आपको नितिश कुमार का सबसे छटका भाई कहते हैं हम उपेंद्र कुश्वाह की बात कर रहे हैं जितना जारत दोनों के बीच में तलकी थी उसमें धीरे धीरे परिवर्तन हो रहा है और नितिश तो तुम हो वरना तुम्हारा कोई हस्कित नहीं है और ये बातें अक्सर दुनिया के सबसे बड़ी पाटी मानती रही है भाते जन्ता पाटी कि मैं बात कर रहा हूं एक बार फिर से जो चीजें नजरा रही है समिच्षा के बाते नजरा रही है उसमें उपेंद्र अब नए दौर में या पहले भी उससे पहले भी आपने देखा होगा नितीश कुमार ही हुआ करते थे और ये लौकुस का जो समी करण है ये लंबे समय तक बिहार की राजनीत में अपना अस्थान बना कर रखा था अचानक से ये टूटा है 2020 के चुनाओं में नितीश कुम निया भी रही कुछ मुद्दों को लेकर के दोनों के बीच में नराजगी भी रही लेकिन वो नराजगी अब दूर होती नजरा लिया और इसके पीछे सबसे बड़ा कारण बने हैं तेजश्री आदो जिस तरसे तेजश्री आदो ने महा गठबंधन के अपने पुराने सा तो अचानक से कोई विकल्प नहीं बच जा रहा था सत्ता तक पहुँचने के लिए तेजश्री आदो का क्योंकि सत्तर सीटों में वो दस सीटे कम करके भी खुद चुनाव लड़ना चाहते थे और अपने हिस्से के सीटों को जितना पर खुस हो जाया बी आईपी देना च आईपी को खुस करके जितनी सीटों में वो मान जाते हैं उतनी सीटे दे करके कहीं न कहीं महागठ बंधन को दोनों ही दल भी आईपी और आईपी को जोड़कर रखा जाए पर यह ऐसा नहीं हो जागा जिसका खाम्याजा भी भूगतना पड़ा है अब इस बात को लेकर के बीते समय की बात हो गई चुकि चुनाव परिना मागा है अब नए समीकरन की तैयारी हो रही है उपेदर कुश्वाहा का अचानक से प्रेम जागा है अपने बड़े भाई नितिश कुमार के प्रति और उन्होंने सदन में जिस तरह की तूतू मैं में हुई एक दूसरे पर क्या दोनों भाई एक जूट हो जाएंगे बदले हुए स्टेंड तो यही बता रहे हैं और इस सारा भी कर रहे हैं कि कहीं न कहीं नितिश कुमार अपनी सक्ति संचे करके भाते जनता पाटी को इस जगा पर लाना चाहते हैं कि वो उन्हें अलग नहीं कर सके और उनकी सक्त से होता दिख रहा है और उपेदर कुश्वाहा यदि फिर से नितिश कुमार के साथ मिल जाते हैं तो आप समझिए कि यह लौकुस का जो सेना है यह जुडाव जो है यह एक बार फिर से बिहार के राजनीत में अपने वोट बैंक को मजबूत कर सकता है कम नहीं वोट आये ह उपेदर कुश्वाह को भले सीटे नहीं आई है लेकिन गठबंधन के रूप में भी वो सफब रहे हैं उनके गठबंधन को छे सीटे मिली हैं यह कम बात नहीं है अगर जरूरत पड़ी तो नितिश कुमार के लिए आगे बढ़ने का यह रास्ता भी हो सकता है और उपेद समिक्षा में लगतार RLSP अब समिक्षा के बाद आगे बढ़ना चाह रही है और अपने वोट वैंग के साथ एक सो से उपर सीटों पे गली गली जाकर हर लोगों से मिल करके एक नया दौर सूरू करेगी अब इस दौर में क्या वो नितिश कुमार के साथ रहेगी या फिर अलग होगी ये वक्त बताएगा जुड़े ने भारत लाइके साथ खबरों का सिलसिला लगतार जारी है नमस्कार 816-700 धन्यवाद